करोना काल के बाद मैट्रों खुल जाने से रेडी पट्री वालों को कितनी सुवदा होगी हम बात करते हैं कुछ रेडी पट्री वालों से उनका क्या कहना है बाद मैट्रों खुलने से हम लोगों को बहुत जादा ही सहलियत मिल गया है और पहले के अपेक्षा बहुत ही अच्छा हो गया इस टेम पहले तो कोई खाने पीने का चीज कहीं रोट पे नहीं मिलता था लोग भाग भूके प्यासे रहते थे और इस टेम तो आने पीने का भी थोड़ा बहुत मिल रहा है इससे लोगों को बहुत ज़्यादा सहुलियत मिल रहा है और मैट्रों खुलने से हम तो बहुत अच्छा फील कर रहे हैं और लोग आको भी बहुत जादा सुबदा हो चुका है पहले किसमें दिक्कत के सामना करना पड़ता था और इस टेम जो है सो बहुत ही अच्छा है सहलियत है और मैं तो दिली सरकार से यह बोलूँगा जो कि भाई बेट्रों चलनी चाहिए और प्रोपर ही चलना चाहिए जोंकि पहले के अपिक्षा इस टेम बहुत अच्छा है लोगों को परेशानिया नहीं हो रही है तो बेरी पट्री वाले को भी थोड़ा से सहलियत मिल गया है कुछ दुकंदारी पगर हो रहे हैं और बंद होने से बहुत ज्यादे ही नुफसान था लोगवाग दर बदर की ठोपरे खा रहे हैं कि थोड़ा बहुत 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 अब थोड़ा या नहीं हैं तो थोड़ा भी दॉड़ा लगने लगी तो थोड़ा बहुत जोबां लगवाध की नुफसान हो गया रहा हम लोग प्रेटी पट्टी वाले को फ़ोड़ा बहुत राहत मिली है कि नमक रोटी मिल रहा है मेट्र चलने से थोरी बढूट जो गुजर बसर हो रहे हैं आप सरकार का इसी तरह थोरी बहुत धीरे-दीरे खुल देनी चाहिए है, स्कुल, इसकुल, कॉलेज, जितने भी फैक्टिरी कंपनी, उंपनी, जितने भी है, सबसारी खुल देनी चाहिए सरकार को. हमने तमाम रेडी पट्री वालों से बात करी उन लोगों को कहना है कि करोना काल में जहां करीब 4-5 महिने में मेट्रो शुदा बंद पड़ी ती और लोक में भी काफी उन लोगों को दिकतों का सामना करना पड़ा था और अब मैट्रो खुल जाने से उन लोगों का रोजगार पट्री पे आया है, वो लोग अब कार्रेवे प्रगती पे हैं और जिस्से कि उन लोगों ने खुशी जारी की है मैं विकास्तिवारी दिली, दस तक दिली